दर्शुको आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल देवगे वैश्णवी में आज हम नवरात्रों में मा चंद्रगंटा यानि नवरात्री के तीसरे दिन की पूजा के बारे में बताते हैं माचंद्रघंटा नवरात्री के तीसरे दिन में पूजे ही जाने वाली नवद्रुगा का तीसरा रूप है माचंद्रघंटा के मस्तक पर घंटे के याकार का अर्द चंद्र सुशोबित है जिसके कारण इंका नाम चंद्रघंटा पड़ा है उनका ये रूप शक्ति और सहास और वीरता का पर्दिक है माचंद्रघंटा के पूजन करने से जीवन में सुख शांती बनी रहती है संकटो का नाश होता है कहते हैं कि माचंद्रघंटा का ये रूप तप पर कट हुआ था जब भगवान शिव से विवा के समय आतन कंभीर और उगरू सवरूप में थे जब शिवने अपना सवरूप आतने उगरूप बना लिया था भगवान शिव के भस्म मले रूप और रुदरूप को जब देवी पारवती के घर में विवा के लिए परवेश किया तब माता ने अपने समय और शांती दाय के रूप धारन किया ताकि भगवान शिव का रूप उगरू रूप शांत हो सके और विवा में किसी परवार के बादा ना आए माचंद्रगंटा अपनी समयता के साथ साथ असेम शक्ति का भी पड़ती है वे दुष्टों का संगार करती है और अपने भुक्तों की हर परवार के बादा उसे को मुक्त करती है माचंद्रगंटा का सवरूप होती मनुहर है दिव्य है माचंद्रगंटा के दस हाथ होते हैं जिनमें वे शस्त्रधारन के उहे राती है वे उनके युद कोशल और शक्ती का पड़ती है मा चंद्रगंटा का वाहन सिंग है जो कि उनकी वीरता और सास को दर्शाता है मा के मस्तक पर अर्द चंद शुशोबित होता है जिससे उन्हें चंद्रगंटा कहा गया है उनके हातों में मकमल, तिर्शूल, गदा, दनुसवार, तलवार और अन्य अस्त्र श्त्र होते हैं जो उनकी व्योद शम्ता और शक्ती का संकेत देते हैं मा चंद्रगंटा के चेरे पे शान्त और प्रसंता दिखाई देती है वे भक्तों की रक्षक हैं, संकटों का नाश करके सुक्षान्ती परदान करती है मा चंद्रगंटा की पूजा से विशेष लाप प्राप्त होता है उनके आशिरवास से जीवन में शान्ती और स्म्रदी आती है जीवन की सारी नकारात्मक तक अंत हो जाता है वे भक्तों की जीवन में सुक्षान्ती और स्मरदी का भास होता है मा चंद्रगंटा दुष्टों का संगार करती है और वे भक्तों की रक्षा करती है जो वेवेक्ती चंद्रगंटा की पूजा करता है वेवेक्ती हर कटनाईयों का सामना कर सकता है और मा की उपासना से स्मस संकटों का नाश भी हो जाता है मा चंद्रघंटा अधित्य शक्ति सास और आत्माजुन का प्रतीक है जीवन में हर आने वाली चुनोतियों का सामना करने की शम्ता मा चंद्रघंटा की पूजा से मिलती है धन्यवाद